ग्रान अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रों सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल अगर हम बात करें तो पूर्दिशा में रहेंगे इसलिए पूर्दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पूर्दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो अद्रक खाकर के यात्रा औरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह नो बजे से शुरू हो करके दस बज के तीस मिनिट तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुबिया मैंगलिक का रिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्ड़े आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई खेत्रों में माना जाता है और कई खेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की मकर राशी में वही चंद्रमा धनू राशी में मंगल ग्रह भी धनू राशी में बुद्ध ग्रह मकर राशी में देव गुरू ब्रहस पती जो की कुम्ब राशी में शुक्र ग्रह धनू राश सिद्ध होगा धनलाब के सांसात का रिक्षत्र में उन्नती तथा प्रगती के भी उत्ता माउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं तो अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी पल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अन्त योगडान रहेगा इस समय आर्थिक इस्तिती उचित बनी रहेगी भविश्य शंबंदी निवेश के लिए समय और दिन उत्तम है संतान से संबंदित कुस्त कारियों में आपका धन खर्च होगा खर्च की अधिक्टा हो सकती है अपनी भावगता जैसे स्वभावपा नियंत्र रखे अन्यता कुछ लोग आपका गलत फाइदा उठा सकते हैं दो पहर के पश्चात ग्रहस्तितियां कुछ विप्रित होगी तथा मन में कुछ नकारत्म विचार भी आएंगे जो आपको परिशान करेंगे इस समय अपने व्यवसाय में सिर्फ वर्तमान गतिविद्यों पर आपको ध्यान देना चाहिए महनत और लगन से कारिय किया गया तो आपको निश्चय ही लाप प्रसिद्ध होगा और उपाई के रूप में चट के ऊपर पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की इस समय कुछ धार्मिक सामाजिक तथा अन्य कारियों के प्रत सदुप्योग आपको करना चाहिए ध्यान रखे कि किसी नजदी की रिस्तिदार की वज़े से धन हानी संभाव है लेन देन करते समय लापरवाही बिलकुल न करे घर के बुजुर्गों के स्वास्त का विशेज ध्यान रखे यह समय किसी भी यात्रा करने के लिए उचित न आपका भगीशाली अंक आठ होगा भगीशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की आपका अधिक्तम समय अपने व्यक्तितों को और अधिक बहतर बनाने में व्यतित होगा विध्यारतियों को विध्या या सिक्षा के अनुरूप कोई न medium vulner म जिसकी वजह से स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा आपकी अधिकार पूर्ण वानी दूसरों को नाराज कर सकती है अपने स्वभाव को सहज वन नरम बना करके आपको रखना चाहिए आज कोई भी नया काम शुरू न करे तो ही बेतर है क्योंकि इस समय कोई भी गलत होने की वजह से नुकसान हो सकता है बहतर होगा कि वर्तमान परिसितियों पर ध्यान दे नुक्रिपिशा वेक्तियों को काम की अधिकता की वजह से और टाइम भी करना पड़ेगा उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाना आपके लिए चल करके फाइदा होगा खरिदारी होगी समय अच्छे से वितित होगा सभी सदस्यों के बीच हास परियास तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा परिवार तथा व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बना कर रखेंगे व्यस्तता के बावजूत सभी कार्य सहज तरीके से प आपका व्यतित हो सकता है उपाय के रूप में भोजन के बाद मीथी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की आपका प्रभावस्वाली तथा महत्पूर्ण लोगों के बीच में कुछ समय व्यतित करना आपके आत्मबलव कारिक्षमता में और अधिक व्रद्धी करेगा आपकी वानी दूसरों के ऊपर एक छाप छोड़ेगी समाजिक शत्र में आपके संपर्क का दाइरा बढ़ेगा कभी-कभी ऐसा प्रतीत होगा क कि भाग्या आपका सांत नहीं दे रहा है जिसकी वजह से आपके आत्मुश्वास में कुछ कमी आ सकती है परंतु मनन करे कि आपको मैसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है लाभ के सुरोत कुछ कम रहेंगे मशीनरी खनपान से संबंदित व्यवसाय में बहतर आपको अब हम बात करते हैं कन्या राशी की आपके उत्तम व्यक्तित तथा प्रभाव साली वानी के प्रभाव से सामाजिक और पारिवारिक शेत्र में आपका रुत्बा बढ़ेगा आपका सम्मान बढ़ेगा आपके कुछ महत्युपूर्ण लोगों से संपर्क घनिष्ट होंग निवेश शंबंदी मामलों में ज़्यादा पैसा न लगाएं क्योंकि इस समय नुकसान के आसार बने हुए हैं उपाई के रूप में गाय को हरी घांस या हरी सबजी खिलाना आपके लिए शुप्फल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली र लोगों में तारीफ का कारण बनेगा अध्यात्मिक क्षित्र के प्रतियापका रुजान और अधिक बढ़ेगा परन्तु कभी कभी लापरवाही के वज़े से आप बैठे बिठाएं किसी मुसीबत में पढ़ सकते हैं आप पर कोई बदनामी का आरोप भी लग सकता है इसल प्रताय के रूप में गरिब व्यक्ति को चने की डाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासेगी बच्चों के भविश्य को लेकर कुछ योजनाई बनेगी तथा निवेश संबंदी कारियों में आपकी दिलचस्पी रहेगी दिल की बजाए दिमाग से काम करें हिम्मत और साहस के बल पर असंभाव कारी भी आसानी से संभाव हो जाएंगे भावकता में आकर कोई भी गलत निरनाय न करें किसी नजदी की रिस्त रहने की आपके लिए आउशकता होगी और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि एक इलाइची आप खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं धनुरा जाने का आमंतरन आपको प्राप्त होगा पैसा आने के साथ साथ कुछ खर्चे भी तैयार होगे कभी कभी मन में निराशावा नाकरात्मक विचार उत्पन हो सकते हैं ऐसे विचारों से आपको दूरी बना करके रखना चाहिए उपाई के रूप में लाल कुंकुम का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आप अपनी योजिना किसी भी प्रकार से जो है किसी के सामने प्रगट न करे गुप्त उसको रखना भी सुचना आपको मिले उससे नजर अंदाज न करे आपके लिए वह फाइदेमन साबित होगी उपाई के रूप में काले तिल गाय को खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बा बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रूची जाहिर करना उनके आत्मेश्पास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वफून वस्तु के न मिलने से कुछ चिंता हो सकती है और उपाई के रूप में देवी जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भग्यशाली अंक एक होगा भग्यशाली रंग आपका हारा होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपको अपनी छुपी हुई प्रतिभा वक्षमता को निखारने का अउसर प्राप्त होगा समाज में आपकी किसी विशेस आपका लाल होगा तो मित्रो यह 12 राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भाग्यशाली अंक और भाग्यशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंड करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अबश्य कर लिजिए आपको राब के पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद